Hello and welcome to Sports Fact. देखिए IPL Mega Auction तो आप देखे ही होंगे, बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग बिड्स देखने को मिली, जहां Shreyas Iyer के ऊपर एक्सपेक्टेड था कि उनके ऊपर 14 से 15 करोड़ तक की बोली जा सकती है, उनको KKR ने 12.25 करोड़ में अपने टीम में शामिल कर लिया। और उसके बाद ईशान किशन, वहीं ईशान किशन सबसे महंगे खिलाड़ी हुए। लेकिन देखिए, जिस पल का सारे KKR के फैंस को इंतजार था, फाइनली वो पल आ गया। देखिए, कयास ऐसे लगाए जा रहे थे कि KKR को कप्तान की जरूरत है, तो अब कप्तान कौन बनेगा। ऑयन मॉर्गन पिछले साल कप्तानी किए थे KKR का, लेकिन इस बार ऑयन मॉर्गन भी अनसोल्ड चले गए। लेकिन अब KKR ने अपना कप्तान चुन लिया है। अभी तक कयास ही लगाए जा रहे थे कि Shreyas Iyer हो सकते हैं कप्तान, और साथ ही रसल की भी बातें चल रही थी, नरेन की भी बातें चल रही थी, लेकिन फाइनली KKR ने फाइनल कर दिया कि आखिर कौन बनेगा KKR का कप्तान। तो देखिए, ऑफिशियली अनाउंस कर दिया गया है। ऑफिशियली KKR ने अपने ट्वीट के थ्रू अनाउंस कर दिया कि Shreyas Iyer KKR की कप्तानी संभालते नजर आएंगे। जी हाँ, Shreyas Iyer को लॉक कर दिया गया है कप्तान के रूप में। देखिए, KKR से पहले आपको बता दें, Shreyas Iyer ने दिल्ली कैपिटल्स की कप्तानी की है और बहुत ही अनुभवी खिलाड़ी, बहुत ही बेहतरीन कप्तानी उनकी, और इसी पर भरोसा दिखाया है KKR ने। देखिए, जहां KKR ने इतना स्मार्ट बिड किया, 12.25 करोड़ में कप्तान अपने नाम कर लिया। तो फाइनली देखिए, इसी बात का जो इंतजार था वो इंतजार फाइनली खत्म हुआ कि KKR का कप्तान डिसाइड हो गया, Shreyas Iyer होंगे KKR के कप्तान। देखिए, ऐसे ही अपडेट्स के लिए आप हमारे साथ बने रहिएगा। जैसे ही अपडेट्स आती है हम आपके साथ जुड़ के आपसे शेयर कर दिया करते हैं। और देखिए, वीडियोस पसंद आते हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। बेल आइकन को याद से प्रेस कर लीजिएगा ताकि नोटिफिकेशंस आप तक टाइम टू टाइम पहुंचती रहे।